नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप चौधरी, आप मेरे साथ उपस्थित हैं मेरे YouTube channel Sujas academy पर। और दोस्तों, आज मैं जो आपको लेकर आया हूं वो भारत की एक गौरवपूर्ण इतिहास की कहानी इस जगह में दफन हुई है। और ये कहानी है चूड़ामन जाट की, जिसने भरतपुर रियासत की स्थापना की थी। भरतपुर रियासत के वास्तविक संस्थापक महाराजा सूरजमल और उनके पिता बदन सिंह को माना जाता है, लेकिन जो उनके आदि पुरुष थे जिन्होंने सबसे पहले एक किला बनाया था और अपने जाट गौरव को पूरे भारत भर में प्रसिद्ध किया था, वह थे चूड़ामन जाट। आगे इनकी कहानी को मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, गौर से सुनते रहिए।
भारतीय इतिहास के शुरुआती दौर में सनातन धर्म को मानने वाले शासकों का भारत पर शासन था, लेकिन ग्यारह सौ बानवे के तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद भारत में तुर्कों का प्रवेश हो जाता है और मोहम्मद गौरी दिल्ली को अपनी एक अस्थायी राजधानी बना लेता है और अपने गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक को दिल्ली को सौंपकर गौर चला जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी के मरने के बाद बारह सौ छह में दिल्ली में सल्तनत की स्थापना करता है। दोस्तों, इसी क्रम में सल्तनत काल और मुगल काल आ जाता है। मुगल काल में एक कट्टर और धर्मांध शासक हुआ जिसका नाम था औरंगजेब। औरंगजेब जब भारत का शासक बना तो उसने भारत में हिंदुओं पर अत्याचार करना शुरू किया था। दोस्तों, औरंगजेब दारुल हर्ब को दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना चाहता था, यानी कि सभी धर्मों के देश को इस्लाम का देश बनाना चाहता था। अतः उसने अन्य धर्मों के प्रति आतताई प्रवृत्ति अपनाई थी, इसलिए वह हिंदुओं पर भी अत्याचार करता था और हिंदुओं के प्रसिद्ध तीर्थ वृंदावन या ब्रज क्षेत्र में उसने मंदिरों को तोड़ना शुरू कर दिया था। औरंगजेब की इस धर्म विरोधी नीति के प्रति भारतीयों में तीव्र प्रतिक्रिया हुई। उसी क्रम में अलीगढ़ परगने के जाट नेता नंदराम के नेतृत्व में जाटों ने संगठित होकर औरंगजेब को कृषि कर देना बंद कर दिया और वहां लूटमार कर शाही क्षेत्र को बड़ी क्षति पहुंचाई। अतः औरंगजेब ने अपनी सेना भेजी और नंदराम ने सोलह सौ साठ में औरंगजेब के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। लेकिन कुछ ही समय बाद औरंगजेब की धार्मिक असहिष्णुता और उसके अधिकारियों की अवैध और बलपूर्वक मालगुजारी के विरुद्ध जाट पुनः इकट्ठा हुए और इस बार जाटों का नेतृत्व करता था गोकुला जाट, जो तिलपत का एक जमींदार था। अतः सोलह सौ छियासठ में औरंगजेब और गोकुला जाट के बीच तिलपत का युद्ध हुआ, जिसमें गोकुला जाट विजयी रहा।
गोकुला ने किसानों को संगठित किया और कर जमा करने से मना कर दिया। अतः औरंगजेब ने इन्हें दबाने के लिए शक्तिशाली सेना भेजी और गोकुला को बंदी बना लिया गया। 1 जनवरी 1670 को आगरा के किले में गोकुला की गर्दन अलग कर दी गई। इस घटना के बाद औरंगजेब या मुगलों के विरुद्ध जाटों के मन में घृणा और रोष पैदा हो गया। अतः गोकुला द्वारा प्रज्वलित विद्रोह की अग्नि को उन्होंने शांत नहीं होने दिया और 1681 में फिर एक बार बड़ा जाट विद्रोह हुआ और इस समय आगरा क्षेत्र के फौजदार मुल्तकफ खां की हत्या कर दी गई। यह संघर्ष आगरा क्षेत्र से हटकर एक सुरक्षित स्थान राजस्थान के भरतपुर जिले की तरफ प्रसारित हो गया और भरतपुर जिले में यह सिनसिनी गांव के जमींदार खानचंद के पुत्र वज्र ने जाटों को संगठित करके किया था। वज्र ने अपना निवास स्थान थून के किले को बनाया। उसने डीग के निकट औ के शाही थाने पर अधिकार कर लिया और वज्र गांव सिनसिनी में मुगल सेना से लड़ता हुआ वीरगति को प्राप्त हुआ। वज्र के मरने के बाद इस आंदोलन का नेतृत्व उसके पुत्र राजाराम ने स्वीकार किया और राजाराम ने शाही क्षेत्र को अत्यधिक क्षति पहुंचाई। उसने अकबर के मकबरे को लूटा और उसकी अस्थियों का हिंदू विधि विधान के साथ दाह संस्कार भी करवाया था। ऐसा बताया जाता है कि औरंगजेब का एक बड़ा सेनानायक इमाम कुली अधर खां तुरानी, जो काबुल से औरंगजेब की सहायता के लिए दक्षिण जा रहा था, राजा राम ने उसे लूट लिया, जिससे औरंगजेब बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाता है। अतः औरंगजेब राजा राम को कंट्रोल करने के लिए खाने जहां को भेजता है। खाने जहां राजा राम को नहीं पकड़ पाता, तब आमेर नरेश राम सिंह को, जो कि मथुरा का फौजदार था, उसे जाटों का उपद्रव शांत करने के लिए भेजा जाता है। लेकिन राम सिंह की मृत्यु हो जाने के कारण उसके पुत्र विशन सिंह को जाटों की शक्ति को दबाने के लिए भेजा जाता है। इसी बीच जाट नेता राजाराम की मृत्यु हो जाती है। अतः जाटों का नेतृत्व उसका पुत्र फतेह सिंह संभालता है। लेकिन फतेह सिंह के समय कछवाहा नरेश सिनसिनी पर अधिकार कर लेता है। अतः जाट फतेह सिंह के नेतृत्व को त्याग देते हैं और वज्र के दूसरे बेटे यानी राजाराम के भाई चूड़ामन को अपना नेता स्वीकार कर लेते हैं। चूड़ामन जाट एक योग्य नेता और कुशल राजनीतिज्ञ साबित हुआ। उसने अपनी अभूतपूर्व संगठन क्षमता, विलक्षण बुद्धि और रण चातुर्य से चल रहे जाट आंदोलन में संजीवनी का संचार किया। सही अर्थों में उसे भरतपुर राज्य का निर्माता कहा जाता है। डॉक्टर कानूनगो ने उसे असफल देशभक्त और सफल विद्रोही कहा है। यद्यपि वह राजकीय सम्मान और पदवियों से विभूषित नहीं हो पाया, परंतु वह अपनी मृत्यु के समय एक स्वतंत्र शासक था।
चूड़ामन ने अपना नया कार्य क्षेत्र रसूलपुर को चुना। उसने राजपूतों से राहिरी और राजगढ़ के कस्बे छीने। इसके बाद सोखेर, उज्जैन, सोगर, कासोट और अवायर की गढ़ियों की मरम्मत करवाई और उन पर अपने थाने कायम कर दिए। चूड़ामन की इन गतिविधियों से औरंगजेब बड़ा परेशान हुआ। अतः औरंगजेब ने कछवा नरेश बिशन सिंह को दोबारा चूड़ामन के दमन करने के लिए भेजा। आमेर नरेश ने युक्ति से जाटों के सरदार ऊदा को अपने पक्ष में मिलाया और चूड़ामन की सैन्य शक्ति को कमजोर कर दिया। इसलिए चूड़ामन की कुछ गढ़ियों पर बिशन सिंह ने अधिकार भी कर लिया। बिशन सिंह की इच्छा थी कि इस क्षेत्र को आमेर राज्य के अंतर्गत ले ले, परंतु जब इस चीज की खबर औरंगजेब को पड़ी तो उसने बिशन सिंह को मथुरा की फौजदारी से हटा दिया। बिशन सिंह के चले जाने के बाद चूड़ामन ने पुनः अपनी शक्ति को संगठित करना शुरू किया और 1704 में एक बार फिर सिनसिनी गांव पर अधिकार कर लिया। यद्यपि इस सिनसिनी गांव पर इसका अधिक समय तक आधिपत्य नहीं रह पाया था। 1707 में औरंगजेब के पुत्रों में उत्तराधिकार के लिए आगरा और धौलपुर के बीच जाजऊ नामक स्थान पर संघर्ष हुआ। इस उत्तराधिकार युद्ध के समय चूड़ामन ने आजम की पराजित सेना को लूटकर अतुल्य धन एकत्रित किया। इसके बाद नवीन सम्राट बहादुर शाह के प्रति निष्ठावान होकर उसके दरबार में चला गया और इसे 1500 जात और 500 सवार का मनसब प्रदान किया गया और दिल्ली आगरा शाही मार्ग पर नियंत्रण रखने का दायित्व भी सौंपा गया। बाद में चूड़ामन ने 1708 में राजपूतों के विरुद्ध लड़े गए सांभर के युद्ध में मेवात के मुगल फौजदार सैयद हुसैन खां को सहायता देकर मुगलों के प्रति राजभक्ति का प्रदर्शन किया। मुगल बादशाह जहांदार शाह के समय चूड़ामन जाट ने पुनः शाही राजमार्गों को लूटने का काम शुरू कर दिया। इससे राजधानी के निकट अशांति फैल गई। अतः जहांदार शाह ने चूड़ामन को शांत करने के उद्देश्य से उसे पुरानी मनसब बहाल कर खुश कर दिया। फर्रुखसियर के साथ हुए उत्तराधिकार संघर्ष के दौरान चूड़ामन ने भागती हुई जहांदार शाह की सेना को ही लूटा और अपने निवास स्थान थून आ गया। फर्रुखसियर जब दिल्ली के सिंहासन पर बैठा तो उसने चूड़ामन को दंड देने की कोशिश की, परंतु आगरा के सूबेदार छबाली राम को चूड़ामन जाट ने बुरी तरह पराजित कर दिया। अब फर्रुखसियर ने चूड़ामन के विरुद्ध खाने दौरा को भेजा। खाने दौरा भी पराजित हुआ और उसने चूड़ामन को बादशाह की सेवा में उपस्थित होने के लिए राजी कर लिया। बादशाह फर्रुखसियर ने चूड़ामन को राव की उपाधि दी और बारापुला से सिकंदरा तक के शाही मार्ग की राहदारी की वसूली का अधिकार दिया। दोस्तों, कानूनगो ने इन्हें इस शब्दों में कहा है कि एक भेड़िया को भेड़ों की सुरक्षा का भार सुपुर्द कर लूट को कानूनी जामा पहना दिया गया, यानी कि जो चूड़ामन चाहता था वही राइट्स उसे मिल चुके थे। चूड़ामन ने बादशाह की कमजोरी का लाभ उठाया और राहदारी के रूप में अत्यधिक धन एकत्र करने लगा। फर्रुखसियर के विरोधी गुट से, जिसका नेतृत्व सैयद बंधु कर रहे थे, उनसे चूड़ामन ने हाथ मिलाया और अपनी शक्ति बढ़ाने लगा। शाही मार्ग को आतंकित कर इसने बहुत सारा धन एकत्र किया और अपनी राजधानी थून के किले का सुदृढ़ीकरण किया, क्योंकि चूड़ामन एक स्वतंत्र राज्य स्थापित करना चाहता था। अब चूड़ामन ने अलवर, हिंडौन, बयाना आदि क्षेत्रों पर अपने थाने और अपनी गढ़ियां स्थापित कर ली। उसने स्थानीय जमींदारों को तंग करना शुरू कर दिया। चूड़ामन की विनष्टकारी गतिविधियों की शिकायत मुगल बादशाह फर्रुखसियर के पास लगातार पहुंच रही थी। अतः मुगल बादशाह फर्रुखसियर ने आमेर के राजा सवाई जयसिंह को मालवा से जाटों के विरुद्ध बुला लिया था, लेकिन सवाई जयसिंह भी चूड़ामन को हराने में सफल नहीं हो पाया था। अंत में वजीर सैयद कुतुबुल मुल्क के माध्यम से चूड़ामन ने मुगल बादशाह के साथ समझौता किया। याद रखना दोस्तों, जो चूड़ामन था वो मुगल बादशाह के विरोधी गुट सैयद बंधुओं के पक्ष में था। मुगल दरबार में सैयद बंधुओं का सहयोगी होने के कारण सवाई जयसिंह अब इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। सितंबर 1720 में शाही शिविर में सैयद हुसैन अली की हत्या कर दी गई। उस समय चूड़ामन सैयदों के पक्ष में कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभा सकता था। अतः बदलती हुई परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए बादशाह का पक्ष लेना उसने आरंभ कर दिया। नवंबर 1720 में हसनपुर के युद्ध में वजीर सैयद अब्दुल्ला यानी कि हुसैन अली, सैयद बंधुओं का बड़ा भाई, पराजित हुआ और कैद कर लिया गया। जाट सरदार चूड़ामन अपनी सैनिक टुकड़ी के साथ रण क्षेत्र में एक बार फिर मुगल बादशाह से पलटकर सैयदों की सहायतार्थ उपस्थित हुआ था, परंतु जब सैयद पराजित हो गए तो उसने दोनों पक्षों के शिविरों को लूटा और विपुल धनराशि के साथ वह अपने प्रदेश की ओर आ गया। चूड़ामन अपने क्षेत्र में स्वतंत्र शासक की तरह आचरण करने लगा। जिस समय सादत खां ने महाराजा अजीत सिंह के विरुद्ध सैनिक अभियान किया, उस समय चूड़ामन ने शाही फौज को तंग किया था। जाट नेता ने आगरा व मथुरा क्षेत्र में लूटमार करना आरंभ किया। उसने आगरा के सूबेदार सादत खां के नायब नीलकंठ नागर को फतेहपुर सीकरी के निकट पराजित भी किया और उसे मार दिया। इससे नाराज होकर मुगल बादशाह ने सवाई जयसिंह को आगरा की सूबेदारी दी और उसे चूड़ामन के विरुद्ध सैनिक कार्रवाई करने के आदेश दिए। सवाई जयसिंह भी अपने पुराने कलंक को धो डालने के लिए उत्सुक था। उसने मुगल बादशाह के आदेश अनुसार जाटों के विरुद्ध सैनिक तैयारी की। परिस्थितियां आमेर नरेश के हित में थी, क्योंकि जाट सरदार चूड़ामन के दो पुत्र मोहकम सिंह और जूलकरण दोनों में संपत्ति और भूमि के बंटवारे के प्रश्न को लेकर झगड़ा हो रहा था। चूड़ामन ने अपने पुत्रों को समझाने की कोशिश की, लेकिन उसका ज्येष्ठ पुत्र मोहकम सिंह उसके साथ अभद्र व्यवहार करने लगा। पुत्रों की लड़ाई और उनके बेरुखे व्यवहार से तंग आकर चूड़ामन ने अपनी अंगूठी में स्थित हीरे को चूसकर आत्महत्या कर ली थी।
दोस्तों, चूड़ामन ने जोधपुर के नरेश अजीत सिंह की पुत्री, जिनका विवाह फर्रुखसियर मुगल बादशाह के साथ हुआ था, जिनका नाम इंद्र कुंवरी था, उन्हें स्वतंत्र कराकर जोधपुर नरेश अजीत सिंह के पास भिजवाया था। दोस्तों, चूड़ामन जाट ने अपनी पहचान एक लुटेरे से बदलकर एक स्त्री रक्षक के रूप में स्थापित की थी। चूड़ामन जाट ने मुगलों के साथ रहकर मुगलों को ही लूटा था और जाट साम्राज्य की नींव रखी थी।